आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ stuffed tomato की एक ऐसी सब्जी जिसे बनाने के बाद आप रेस्टोरेंट की सब्जियों को भूल जाएंगे। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। Recipe शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और पास ही में लगे बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। हेलो एवरीवन, मैं हूं पूनम और आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल the Perfect Table में। stuffed tomato की sabji के लिए मैंने यहाँ पर मीडियम साइज के पाँच टमाटर लिए हैं। जितने लोगों के लिए आप सब्जी बनाते हो उतने टमाटर आपको लेने होंगे। यहाँ पर मैं पाँच मेंबर के लिए सब्जी बना रही हूँ तो यहाँ पर मैंने पाँच टमाटर ले लिए हैं। सब्जी के लिए टमाटर कट करने से पहले इसे धोकर अच्छे से पोंछकर आपको लेना होगा। यहाँ पर हम इस तरह से इसे कट कर कर इसके अंदर के जो भी बीज है इसे निकाल कर अच्छी तरह से इसे अंदर से एम्प्टी कर देंगे। इसी तरह से हम सारे टमाटर को एम्प्टी कर लेंगे ताकि इसके अंदर हम अच्छे से स्टफिंग को फिल कर पाए। तो यहाँ देखिए एक टमाटर बन चुका है। इसी तरह से हम सारे टमाटर को एम्प्टी कर लेंगे और जो भी ये एक्स्ट्रा वाला पल्प बचा है इसे हम ग्रेवी में इस्तेमाल करेंगे। तो यहाँ पर एक मिक्सर के जार में मैं एक हरी मिर्च को डाल देती हूँ, साथ ही में छः से सात कली लहसुन और साथ ही में जाएगा एक इंच अदरक जिसे मैंने छील कर ले लिया है। अब हम इसकी पेस्ट बनाकर साइड में रख देंगे। अब ले लेते हैं यहाँ पर चीज़ और चीज़ को हम अच्छे से ग्रेट कर कर ले लेंगे। तो यहाँ पर मैंने लगभग 100 ग्राम चीज़ को ग्रेट कर कर ले लिया है। इसके अंदर डालेंगे जो हमने अदरक हरी मिर्च की पेस्ट बनाकर रखी थी। यहाँ पर मैंने हाफ टी स्पून अदरक हरी मिर्च की पेस्ट डाली है। इसे हमें बिल्कुल भी मैश नहीं करना है, हल्के हाथों से मिक्स करना है और टमाटर के अंदर हम इसे अच्छे से फिल कर लेंगे। याद रखिए टमाटर के अंदर चीज़ फिल करते समय आपको बिल्कुल भी दबा दबा कर प्रेस नहीं करना है, बिल्कुल हल्के हाथों से हम इसे चीज़ को अंदर प्रेस करेंगे, ज़्यादा जोर लगाकर हमें इसे प्रेस नहीं करना है। इस तरह से हम यहाँ पर सारे टमाटर को एक एक कर कर चीज़ के साथ स्टफ कर लेंगे। तो यहाँ पर हमारे सारे टमाटर फिल होकर तैयार है, इसे हम साइड में रख देंगे और चलते हैं अब गैस की तरफ। तो यहाँ पर मैंने गैस के ऊपर एक पैन को गर्म रख लिया है। इसके अंदर हम डाल देंगे एक बड़ा चम्मच घी, यानी कि फोर टेबल स्पून हमने यहाँ पर घी का इस्तेमाल किया है। घी जैसे ही गर्म होता है हम इसके अंदर एक एक कर कर सारे टमाटर रख देंगे। लो टू मीडियम फ्लेम के ऊपर हम टमाटर को पाँच से छह मिनट तक अच्छे से कुक करेंगे ताकि टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। तो यहाँ पर हम इसे इस तरह से स्पैचुला से एक दो बार अलट पलट करते हुए कुक करेंगे और इसे लगा देंगे लीड और छोड़ देंगे दो मिनट के लिए। तो यहाँ देखिए दो मिनट में ही टमाटर बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं। तो अब हम सारे टमाटर को प्लेट में निकाल लेंगे। फ्लेम को हम लो रखेंगे और इसी घी के साथ हम सौते करेंगे कैप्सिकम को। तो यहाँ पर मैंने कैप्सिकम को पतले पतले स्लाइसेस में रिंग्स की तरह कट कर लिया है। अब हम इस घी के अंदर इसे डालकर दो से तीन बार अच्छे से स्टर करेंगे। हमें इसे कम्प्लीटली कुक नहीं करना है, बस हल्का सा हम इसे सौते करेंगे और निकाल लेंगे। तो यहाँ पर देखिए बस पंद्रह से बीस सेकंड के लिए हमने इसे सौते किया। अब हम इसे भी साइड में निकाल कर रख लेंगे। जिस तरह हमने stuffed tomato को सौते कर कर रख लिया, इसे भी साइड में रखेंगे और इसी घी के साथ हम सब्जी बनाना शुरू करेंगे।
आप यहाँ पर घी की जगह पर ऑयल का भी इस्तेमाल कर सकते हो, पर ये सब्जी घी के अंदर ही बढ़िया बनती है। तो यहाँ पर जो हमने शुरुआत में अदरक, हरी मिर्ची और लहसुन को पेस्ट बना के रखा था उसे डाल देंगे और साथ ही में डाल देंगे प्याज की पेस्ट। और यहाँ पर मैंने तीन बड़े साइज के प्याज को पेस्ट बनाकर ले लिया है। इसे हम हाई फ्लेम के ऊपर कुक करेंगे दो से तीन मिनट के लिए। तो यहाँ देखिए बहुत ही जल्दी ये ट्रांसलूसेंट हो जाते हैं। प्याज जैसे ही ट्रांसलूसेंट हो जाएंगे इसके अंदर ऑयल रिलीज होना शुरू हो जाएगा। तो हम इसके अंदर डाल देंगे टमाटर की प्यूरी। तो यहाँ पर मैंने तीन बड़े साइज के टमाटर की प्यूरी बना के ले ली है। साथ ही में इसके अंदर हमने जो शुरुआत में पल्प रखा था टमाटर का उसे भी ऐड कर दिया है। तो ये लीजिए, फटाफट से हम इसे एक से दो बार स्टर कर लेंगे। टमाटर डालने के बाद जितना जल्दी हो सके हम इसके अंदर नमक डालेंगे। नमक डालने से बहुत ही जल्दी टमाटर कुक होते हैं। तो यहाँ पर एक से दो बार अच्छे से स्टर कर कर हम इसके अंदर डाल देंगे नमक। तो नमक आप आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हो। साथ ही में हम डालेंगे कुछ मसाले। तो यहाँ जाएगा दो बड़े चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर, वन फोर टीस्पून हम डालेंगे इसमें हल्दी पाउडर और आधा चम्मच हम डाल देंगे गरम मसाला। बिल्कुल बेसिक से मसालों के साथ हम इस सब्जी को बनाकर तैयार करेंगे। इस सब्जी में बनने में टाइम तो ज़रूर लगता है, पर बनने के बाद ये सब्जी बहुत ही लाजवाब लगती है। तो यहाँ पर मसाले डालकर हम इसे कंटिन्यू स्टर कर कर अच्छे से सौते कर लेंगे मसालों के साथ ग्रेवी को। तो यहाँ देखिए दो से तीन मिनट हम इसे सौते करने के बाद इसे लीड लगाकर छोड़ देंगे दो मिनट के लिए। लीड लगाकर छोड़ने से इसके अंदर बहुत ही बढ़िया सा ऑयल रिलीज होना शुरू हो जाएगा। तो यहाँ देखिए मसाले अच्छे से कुक हो चुके हैं, ग्रेवी भी बहुत ही बढ़िया कुक हो चुकी है और इसके अंदर अच्छे से ऑयल भी रिलीज होना शुरू हो चुका है। तो अब हम इसके अंदर डाल देंगे काजू के पेस्ट। तो यहाँ पर मैंने 10 से 15 काजू को दूध के साथ भिगोकर इसके पेस्ट बनाकर तैयार की है। साथ ही में हम इसके अंदर डाल देंगे आधा कप पानी। तो यहाँ पर मैंने काजू के पेस्ट वाले बाउल को धोकर इसके अंदर आधा कप पानी डाल दिया है। आप सब्जी की कंसिस्टेंसी आपके हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हो। आप चाहो तो यहाँ पर पानी की जगह दूध का भी इस्तेमाल कर सकते हो। काजू की पेस्ट डालने के बाद हम एक से दो बार इसे स्टर करेंगे और इसे छोड़ देंगे फिर से लीड लगाकर। काजू डालने से ग्रेवी थोड़ी थिक हो जाती है, तो इसे हम इसी तरह छोड़ देंगे लीड लगाकर ऑयल रिलीज होने। तो यहाँ देखिए ऑयल बहुत ही बढ़िया से रिलीज होने लगा है और बहुत ही परफेक्टली हमारी सब्जी कुक हो चुकी है। अब इसके अंदर जाएगा बहुत ही खास इंग्रेडिएंट्स जो कि है पनीर। यहाँ पर मैं पनीर को डाइस कर कर डाल रही हूँ, आप चाहो तो ग्रेट कर कर भी डाल सकते हो। ग्रेवी की सब्जी हो और पनीर ना हो ऐसा तो हो ही नहीं सकता। साथ ही में हम डालेंगे कैप्सिकम जो हमने सौते करके रखी थी। स्टफ टमाटर की सब्जी में हम टमाटर तो जितने मेंबर है उतने ही लेंगे, पर साथ ही में इसके अंदर पनीर होगा तो आपको सर्व करने में आसानी होगी। पनीर डालना बिल्कुल ऑप्शनल है, पर पनीर डालने से इस ग्रेवी की टेस्ट और भी बढ़िया आएगी। साथ ही में हम डाल देंगे स्टफ टमाटर जो हमने कुक कर कर रखे थे और अब ऊपर से लिड लगाकर हम इसे छोड़ देंगे दो मिनट के लिए। लिड लगाकर इसे छोड़ने से सारे मसालों का जो फ्लेवर है वो टमाटर के अंदर आ जाएगा और बहुत ही अच्छे से ग्रेवी ऑयल छोड़ने लगेगी। तो यहाँ देखिए बहुत ही परफेक्ट हमारी सब्जी बन चुकी है। तो चलिए अब इसे सर्व कर लेते हैं। एक बार आप इस तरह से स्टफ टमाटर की सब्जी बनाएंगे तो रेस्टोरेंट की बढ़िया से बढ़िया सब्जी भी आपको इसके आगे फीकी लगेगी।
तो है ना ये बहुत ही डिलीशियस सब्जी की रेसिपी। तो हमें कमेंट्स कर कर बताइए आपको हमारी रेसिपी कैसे लगी। रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें। इस सब्जी को और भी ज़्यादा टेम्पटिंग बनाने के लिए मैं यहाँ पर गार्निशिंग कर रही हूँ ग्रेटेड चीज़ के साथ। आप चाहो तो यहाँ पर पनीर का भी इस्तेमाल कर सकते हो। तो चलिए मिलते हैं इसी तरह एक नए रेसिपी के साथ। Thank you so much.